चलिए देखिए क्वेश्चन में क्या कहता है, आपके सामने क्वेश्चन विजुअल होगा। क्वेश्चन में कहता है R limited bought a machinery thirty thousand in first April 2018, यानी एक अप्रैल एक चार दो हज़ार अठारह में इसने एक मशीनरी खरीदा और एक मशीनरी को एम वन नाम दे रहे हैं। कितने का खरीदा? तीस हजार का। One more machinery purchase October 2018, एक और मशीनरी खरीद लिया, यहां लिख लेते हैं एक दस दो हजार अठारह, एक और मशीनरी खरीद लिया इसने, और कितने का खरीदा? दैट इज एम टू, इसको नाम दे दिया, और बीस हजार का, बीस हजार का। आगे कहता है on July 19 a new machinery also purchase. ठीक है सर, एम थ्री खरीद लिया इसने, कब? जुलाई 2019। कितने का खरीद लिया? दस हजार। टोटल कितने मशीनरी हो गए सर? तीन मशीनरी हो गए, एम वन, एम टू और M three. Was added in existing machinery first January 2020 को one third of machinery which was installed on 2018 sold rupees three था। सर इसका मतलब क्या हुआ? कहने का मतलब है 1 जनवरी 2020 में क्या हुआ वो बताना चाह रहा है। कहता है 1 जनवरी 2020 में one third machinery was installed April 18 में। तो सर अप्रैल 18 की मैं बात कर रहा हूं, तो आप मुझे बताइए अप्रैल 18 में कौन सी मशीनरी है? एम वन है, एम टू है या एम थ्री है? क्या बात कर रहा है? कहता है कि भैया जनवरी 20 में ऐसी घटना घटी कि एक बटा तीन हिस्सा उस मशीनरी का जो मशीनरी अप्रैल 18 में लिया गया था। तो यानी ये फर्स्ट एम वन की बात कर रहा है, ये किसकी बात कर रहा है? ये एम वन। तो अगर एम वन की बात कर रहा है ये, तो वेरी सिंपल कि इसमें से एक बटा तीन हिस्सा बेच दिया गया। तो जब कभी भी ऐसा कोई मशीनरी होता है जिसका कुछ पार्ट बेचा जाता है, तो हम क्या करने वाले हैं, स्टार्टिंग से ही अलग करके चलेंगे, जिससे उसके पार्ट पे प्रॉफिट या लॉस इजीली कैलकुलेट हो पाए। ठीक है ना, हम स्टार्टिंग से अलग लेके चलेंगे। तो सर वन बाय थर्ड अगर निकालें तो कितना आता है इसका?
दस हजार, तो रिमेनिंग जो बच गया वो हो गया बीस हजार। क्वेश्चन में कहना था कि जो वन थर्ड है उसको एक जनवरी बीस में तीन हजार का बेच दिया गया, यानी इसको हमने एक एक दो हजार बीस में सोल्ड कर दिया, कितने का? तीन हजार का। इस वाले हिस्से को, क्या इस वाले हिस्से को बेचा गया? जवाब नहीं सर, इस वाले हिस्से को नहीं बेचा गया। चलिए आ जाइए, हमारे पास तीन मशीनरी हो गया। Show the machinery account in the books of the company, the rate of depreciation ten percent, reducing balance method. कौन सा मेथड है sir? W D V. The accounting period इकतीस दिसंबर ईच ईयर, तो रिड्यूसिंग कॉस्ट मेथड से है ये। चलिए हम depreciation लगाना स्टार्ट करते हैं। इकतीस ईयर हमारा क्या है, क्या कहता है? The accounting year period end कौन सा है सर? दिसंबर, तो इकतीस बारह, ठीक है ना। खरीदा कब गया, इसकी डेट खरीदने की ये है इकतीस बारह दो हजार बीस ही आएगा, सॉरी उन अठारह ही आएगा। इस पे depreciation क्या लगेगा सर? नौ महीने का लगेगा सात सौ पचास। सर कैसे आया नाइन मंथ का? क्योंकि अप्रैल से लेके दिसंबर तक काउंट करोगे ना, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, पूरे नौ महीने हो गए। तो नौ महीने ऐसे कैलकुलेट हुआ दस हजार इंटू में टेन बाय हंड्रेड इंटू में nine by twelve, that is seven fifty आ गया आपका। तो बच गए हमारे पास ninety two five fifty. Remaining part पे भी डेप लगेगा, इस पे भी नाइन मंथ का लगेगा, इस पे आएगा फिफ्टीन हंड्रेड, ये बच गया अठारह हजार पांच सौ। जो डेट हमारे पास आ चुका है, डेट क्या है? एक एक दो हजार उन्नीस। कितने? अच्छा ये आएगा अठारह हजार पांच सौ। अरे पूरा ही हटा देते हैं, ठीक है। उसके बाद फिर depreciation लग जाएगा इकतीस बारह टू दो हजार उन्नीस, पूरे साल का लगेगा और है एक्चुअल में डब्ल्यू डी वी, तो नाइन टू फाइव, यहां पे क्या लगेगा? वन एट फाइव जीरो।
इस हिस्से को थोड़ा नीचे ले जाया जाए, माइनस कर देते हैं nine two five, nine two five, eight three two five, one six six five zero. Again less depreciation होगा, कौन सी डेट पे, इकतीस बारह दो हजार बीस। अब देखो ये बेचा कब है हमने, एक एक दो हजार बीस। तो जो हमारे पास ये डेट निकल के आया साहब, एक एक दो हजार बीस ही तो आएगा, और जो एक एक दो हजार बीस आ गया तो इसको बोला गया बेचो। कितने का बेच दो सर, इकतीस, हाँ सॉरी, बैंक से बेचना है तो बैंक से बेचेंगे कितने का, तीन हजार का, दैट इज लॉस हो गया। कितना लॉस हुआ सर, फाइव थ्री टू फाइव। पहले फर्स्ट मशीनरी को देखिए, और हमें अकाउंटिंग करनी कब तक है, books company the rate of depreciation the accounting December each year. हमारा जो लास्ट एक्टिविटी है उस साल को कंप्लीट करना होता है। कई बार हमें ये नहीं बताता कि अकाउंटिंग कब तक करना है, तो हमें कब तक का करना होता है जो हमारा लास्ट एक्टिविटी होता है। सर यहाँ पे लास्ट एक्टिविटी क्या है, बीस, तो हमें बीस को बस कंप्लीट करके छोड़ना है, इस बात को याद रखना है, ठीक है। सर ये डेट जो था वो था एक एक दो हजार बीस, तो इसको कंप्लीट करना है, यानी यहाँ पे तो एक और depreciation लग जाएगा, इकतीस बारह दो हजार बीस, one six six five, ten percent सीधा सीधा डब्ल्यू डी बी निकाला जा रहा है, इंटू टेन परसेंट, ये आ गया one four nine eight five, ठीक है। तो लो पहले वाले मशीनरी पे अगर किसी को डाउट है, जितने बच्चे लाइव में हैं, फर्स्ट मशीनरी पे अगर डाउट है तो आप मुझसे पूछिए। <clears throat> हाँ जी, फर्स्ट मशीनरी पे डाउट है तो मुझसे पूछिए।
एम टू की बात कर ले अब। सर depreciation लगेगा इकतीस बारह दो हजार अठारह। सर कितने महीने हो गए यहां से यहां तक? छह महीने। छह महीने का आ जाएगा दस परसेंट के हिसाब से एक हजार, बचे उन्नीस हजार। एक एक दो हजार उन्नीस, इकतीस बारह दो हजार क्या आएगा? इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, बीस थोड़ी आएगा, जनवरी दिसंबर वाला है ना। तो अब फिर से लग जाएगा इस पे कितने, पूरे साल का उन्नीस सौ, सत्रह हजार एक सौ। ये डेट है एक एक दो हजार बीस, इसी साल को कंप्लीट करना है, इकतीस बारह दो हजार बीस, वन फाइव थ्री नाइन जीरो। चलिए देखिए एम थ्री भी कर ही देते हैं, फिर आपको समय देंगे। इकतीस बारह दो हजार उन्नीस, कितने महीने सर? छह महीने, दैट इज पाँच सौ, बचे कितने? नाइन्टी फाइव हंड्रेड। एक एक दो हजार बीस, इसके बाद इकतीस बारह दो हजार बीस, नाइन फाइव जीरो, कितने बच गए? एट फाइव। मैंने वर्किंग नोट आपके सामने कर दिया है, पहले आप वर्किंग नोट को ओके बोलेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे। देखिए आराम से, वर्किंग नोट को ओके बोलेंगे तो हम आगे बढ़ेंगे, पहले देखिए फटाफट। <clears throat> क्लियर है वर्किंग नोट?
बताइए। जया, पवन, पीयूष, किसी को भी दिक्कत है यहां तक में तो बताएं, नहीं तो फिर आगे बढ़ने के बाद फिर दिक्कत हो जाती है। नींद से जाग जाओ, बढ़े आगे। चलिए सर, अब करते हैं हम पोस्टिंग। अब पोस्टिंग में देखिएगा, ध्यान देना है आपने पोस्टिंग में। सबसे पहली मशीनरी हमारी एक चार अठारह में, ध्यान से देना, इसमें बहुत बच्चे गलत कर देते हैं, टू बैंक। अब हमने पहली मशीनरी को, जो हमारा एम वन था, मैं यहां लिख रहा हूं ब्रैकेट में बस, जो एम वन था उसके दो हिस्से करे हुए हैं, दस हजार और बीस हजार। तो हमें दो हिस्से यहां नहीं दिखाने, हमें यहां दिखाना है इकट्ठे तीस हजार। इसके बाद आगे देखा जाए इकतीस बारह दो हजार अठारह, तो बाय depreciation, अब depreciation भी इस दोनों हिस्से पे है, दैट इज सेवन फिफ्टी एक इधर वाला हिस्सा और दूसरे वाले हिस्से पे पंद्रह सौ, तो हम एक साथ ही दिखा देंगे, दैट इज बाईस सौ पचास। एम टू क्या हमने इस साल खरीदा है? इस साल कोई और मशीनरी खरीदा है या नहीं खरीदा है बताइए। चलिए, एम टू एक दस दो हजार अठारह, ये भी तो इसी साल आएगा ना, तो सर एम टू भी इसी साल आएगा, एक दस अठारह, किस नाम से? To bank. एम टू कितने का है सर? बीस हजार। और इसके ऊपर भी depreciation लगना चाहिए फिर तो, बिल्कुल लगना चाहिए, बाय depreciation. और इस पे कितना लग रहा है हमारा? एक हजार। फर्स्ट ईयर कंप्लीटेड, इसका बस कैलकुलेशन कर देते हैं, टोटल फिफ्टी थाउजेंड, यहां भी फिफ्टी थाउजेंड, बाय साइड में आ जाएगा बाय बैलेंस सीडी इकतीस बारह, depreciation निकालते हैं, पचास हजार, बाईस सौ पचास, एक हजार, छियालीस सात सौ पचास।
डेटेड है एक एक दो हजार उन्नीस और यहां पे आ जाएगा to balance BD four six seven five zero. Clear. अब दूसरे साल आ गए हैं, दूसरे साल हमारे पास एक ये डेप है, एक ये डेप है, किस पे? मशीनरी वन पे। तो इकतीस तीन, सॉरी इकतीस बारह उन्नीस, इसमें डेट काफी ध्यान देना होता है। बाय depreciation सर कितने कितने हैं? नौ सौ पच्चीस और प्लस अठारह सौ पचास, सत्ताईस सौ पिछहत्तर। इसके बाद दूसरे पे इकतीस बारह उन्नीस by depreciation number sir two पे, टू पे उन्नीस सौ। क्या थ्री भी इसी साल खरीदा है? थ्री इस साल खरीदा है, चेक करिए, जुलाई उन्नीस तो इसी साल खरीदा है सर। तो एक सात उन्नीस में टू बैंक, टू बैंक से कितने का खरीदा था? दस हजार। चलिए अब इसका टोटलिंग करते हैं, इसका भी depreciation आएगा ना, तो इकतीस बारह को बाय depreciation नंबर थ्री पे, तीसरे पे कितना लग रहा है? पांच सौ। चलिए टोटल कर लेते हैं, four six seven five zero plus ten thousand, five six seven five zero, five six seven five zero by balance C D minus सत्ताईस सौ पचहत्तर माइनस उन्नीस सौ माइनस पाँच सौ, तो इक्यावन हजार, fifty one thousand five seven five. ये आ गया इकतीस बारह, ठीक है, ये आ गया इकतीस बारह। आगे देखते हैं सर, आगे क्या है, फिर से इसका बैलेंस बीडी बना दिया जाए। एक एक बीस, to balance, to balance BD. Sir balance BD में क्या आ जाएगा? Five one seven five one फाइव सेवन फाइव, ठीक है। अब depreciation लगना है, लेकिन पहले ये वाला हिस्सा बिक जाना है, तो इस वाले हिस्से को एक एक बीस को ही बेच दिया जाएगा। बाय बैंक से साल के स्टार्टिंग में ही बेच दिया जाएगा। सर बाय बैंक से कितने का बेचा गया? बेचा गया तीन हजार, और ब्रैकेट में लिख देते हैं सेल। इसके बाद एक एक बीस क्या करें अब, जो लॉस हुआ है हमारा वो दिखाएंगे, प्रॉफिट एंड लॉस। सर इस पे लॉस हो गया, कितने का हुआ? फाइव थ्री टू फाइव। अब हमारे पास depreciation लगना चालू होगा इकतीस बारह बीस में by depreciation number one. Sir one पे कैसे लगेगा, ये तो बिक गया, ये वाला हिस्से पे लगेगा ना, दूसरे वाले पे सोलह सौ पैंसठ। फिर लगेगा हमारा इकतीस बारह को ही बाय depreciation नंबर टू पे। सर टू पे कितना लगेगा? टू पे हमारा सत्रह सौ दस, सत्रह सौ दस। फिर इकतीस बारह बाय depreciation नंबर किस पे लगेगा? थ्री पे। थ्री पे कितना लगेगा? नौ सौ पचास। तो आप देखेंगे थोड़ा थोड़ा ये यहाँ आने के बाद कॉम्प्लिकेटेड हो गया है। तो बस अब बस टोटलिंग का काम रह गया। तीनों पे लगा दिया depreciation, टोटलिंग करके माइनस, तो five one five seven five, five one five seven five minus तीन हजार, माइनस तिरपन पच्चीस, माइनस सोलह सौ पैंसठ, माइनस सत्रह सौ दस, माइनस नौ सौ पचास। तो यहाँ लिखना है हमें by balance, balance C D. Date क्या है? इकतीस बारह, मैंने ऊपर तेरह लिख दिया, बारह, ठीक है। तो ये आ गया three eight nine two five. Check कर लीजिए आप, आपके किताब में भी होगा। थ्री थ्री जीरो इसका फोर्टी सेवन टू फिफ्टी हमने यहाँ माइनस कर दिया।
नहीं ठीक है, चलिए ठीक है मिस्टेक, ठीक है। तो ये हमारा आंसर फाइनल आ गया। बुक के अंदर एरर है थोड़ा सा, उस एरर को आप रेक्टिफाई कर लेंगे, ठीक है। बताइए किसी बच्चे को कोई डाउट, एक बार फटाफट से इसको नोटिंग करिए पहले, दिखाओ, नोटिंग करना है आपको फटाफट। इसके अंदर रीप्रिंट कर दो सर एक बार। इसके अंदर एक एरर हो गया है हमसे, वो देख लेते हैं क्या एरर। सर यहाँ पे depreciation ना, यहाँ से यहाँ तक जो टाइम है ना, तीन महीने है ये, ध्यान दीजिए यहाँ पे मैं ठीक कर देता हूँ एरर। यहाँ से यहाँ कितने महीने हैं, तीन महीने, हमने छह महीने मान लिए थे फाइनेंशियल ईयर के अकॉर्डिंग, तो तीन महीने का भाई साहब कितना depreciation आएगा, पाँच सौ। तो ये सारा गड़बड़, कोई बात नहीं, उन्नीस पाँच सौ, इसके बाद उन्नीस पचास, ये कितना आ जाएगा, ये one seventy five five zero. Working note बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, इस बात का ध्यान रखना है। तो ये वाला जो हिस्सा होगा दैट इज फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड अगर इसमें ऐड कर दें, फाइव हंड्रेड पचास हजार माइनस सैंतालीस दो सौ पचास, सैंतालीस दो सौ पचास। आप नोटिंग करते रहिएगा, मैं करेक्शन कर देता हूँ। सैंतालीस दो सौ पचास सर ये आ जाएगा हमारा सत्तावन दो सौ पचास और ये आ जाएगा उन्नीस सौ पचास।
बावन जीरो पच्चीस। <clears throat> डेप टू हटाना है। बावन five two zero two five, five two zero two five, five two zero two five minus one seven double five, three thousand तिरपन पच्चीस, three nine three three zero, यही था आंसर, थ्री नाइन थ्री थ्री जीरो। अब नोट कर लीजिए, इधर मैंने सारा करेक्ट कर दिया।